गोविंदगढ़ उपखंड क्षेत्र के रामबास में श्री श्री एक हजार आठ श्री जानकी दास जी महाराज की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में श्रीमद् भागवत कथा का ज्ञान यज्ञ का भव्य आयोजन श्री कालाधारी आश्रम मंदिर पर किया जा रहा है। श्रीमद् भागवत कथा का तीस जून से होकर पाँच जून तक चलेगी। संगीत में श्रीमद् भागवत कथा का वाचन भागवत आचार्य पंडित श्री नृत्य गोपाल शास्त्री वृंदावन वाले अपनी समुद्र भाषा में कथा अमृतपान कर रहे हैं। पाँच जून को कथा के समापन उपरांत छह जून को भव्य हवन आहुति के साथ ही विशाल प्रसादी भंडेरा का आयोजन किया जाएगा। मंदिर महंत रामाधार दास ने बताया कि प्रतिवर्ष की भांति श्री जानकी दास जी महाराज की पुण्यतिथि में मंदिर पर श्रीमद् भागवत कथा का संगीत में आयोजन किया जाता है। कथा में श्री कृष्ण बाल लीला, पूतना वध, कालिया नाग वध, गोवर्धन पूजा की कथाएं सुनाई गई। कथा में भाजपा नेता सुखवंत सिंह ने कथावाचक का माला व साफा पहनाकर सम्मान किया एवं सभी भक्तों को हनुमान चालीसा का वितरण किया गया। मंगलवार को कंशवध रुक्मिणी विवाह की कथा का रसपान करवाया जाएगा। वहीं दूसरी ओर रामबास में शिव चौक पर सैनी समाज के द्वारा श्री श्री एक हजार आठ श्री जानकी दास जी महाराज की पुण्यतिथि में श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। सचिन कौशिक महाराज गोवर्धन धाम द्वारा संगीत में समुद्र भाषा में कथा का रसपान कराया जा रहा है। वहीं कथा समापन के बाद छह जून को विशाल भंडारा प्रसादी का आयोजन किया जाएगा।
हाँ जी, ये जो हमारे जानकीदास बाबा बोलते हैं, एक हजार आठ श्री जानकीदास बाबा की ये जन्म पुण्यतिथि मनाई जा रही है और यह इक्कीस सालों से लगातार हमारे ग्रामवासियों की तरफ से रामबास में उनकी यादगार में ये मनाई जा रही है। और इस पर एक विशेष भंडारा होगा जो छह तारीख को भंडारा सप्ताह का समापन होगा, उस दिन विशेष भंडारा का कार्यक्रम रहेगा। हमारा सभी से अनुरोध है कि इस भंडारे में सभी ग्रामवासी व अन्य क्षेत्रवासी जो भी पधारें और अपना प्रसाद।
हमारे पूज्य महाराज जी बाबा जानकी दास जी की पुण्यतिथि हर वर्ष यहाँ मनाई जाती है रामबास में बड़े उत्साह के साथ। इस बार कुटी पर भी और ये शिव चौक में भी श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। उसमें आज मैं दोनों जगह पहुंचकर मैंने आशीर्वाद दिया और मैं सभी से आग्रह करता हूं, निवेदन करता हूं कि छह तारीख को एक बड़ा भंडारा महाराज जानकी दास जी की पुण्यतिथि पर किया जाएगा। आप सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप सब भी प्रसादी लेने के लिए अवश्य पधारें। और इस दो दिन अभी भागवत कथा और चलेगी, उसमें भी आप पहुंचकर आशीर्वाद लें। जय श्री राम।